कारकम में मेरे साथ जुढ रहे पंचायत राज के मंत्री श्रीमा नरेंद्र सीं तोमर जी, राजस्थान, मध्यप्रदेश, करनाटरका, हरियाना, अरुनाचल प्रदेश, उत्रप्रदेश, हिमाचल प्रदेश, आंदर प्रदेश और उत्राखंड के सभी आदर्निय मुख्यमंत्री गाण, हरियाना के उपमुख्यमंत्री जी, राज्यों के पंचायती राज्यमंत्री, ग्रामेण विकास मंत्री, देश भर की ग्राम पंचायतों से जुड़े सभी प्रतिनीती गण, और जैसा अभी नरदर सीजे ने बताया कि करीब पांच करोड लोगों ने इस कारकम में जुड़ने के लिए रजिस्ट्री करवाई है, इतनी बड़ी तादाद में गामों का इस कारकम में सहभागिय होना, अपने आप में ग्राम विकास की दिशा के जो कदम है उसे ताकत देता है, ऐसे सभी ये पांच करोड भाई भेहनों को मेरा आदर पूरग नमश्कार, भाई यार भेहनों, पंचायती राज दिवस का ये दिन, ग्रामीन भारत के नवनिर्मान के संकल्पों को दोहराने का एक महत्वपुन अवसर होता है, ये दिन हमारी ग्राम पंचायतों की योगदान और उनके असाधारण कामों को देखने, समझने और उनकी सराहना करने का भी दिन है, अभी मुझे गाउं के विकास में सराहनिय काम करने वाली पंचायतों को सनमानित करने, उनको एवोर्ड देने का अवसर मिला है, मैं आप सभी को पंचायती राज दिवस की अनेक अनेक शुपकामनाई देता हूँ, हाल में अनेक राज्यों में पंचायत चुनाव संपन हुए हैं और बहुत जगर चल भी रहे हैं, इसलिए आज हमारे साथ बहुत से नए साथी भी हैं, मैं सभी नए जनप्रतिजिद्यों को भी बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूँ, साथियों, आज गांव और गरीब को, उसके घर का कानूनी दस्तावेज देने वाली, बहुती बड़ी और अहम योजना, स्वामित्व योजना को भी पूरे देश में लागू किया गया है, ये वर्ष जिन स्थानों पर ये योजना, पिछले वर्ष जिन स्थानों पर ये योजना प्रारंब की गई, इसके लिए भी इस काम में जुड़े हुए और समाइबद्ध तरीके से आगे बढ़ाने का प्रयास करने वाले, सभी साथियों का भी मैं बहुत बहुत अभिनंदन और सुबकामनाय देता हूँ। स्वामित्व, योजना, गाव और गरीब के आत्मविश्वास को, आपसी विश्वास को और विकास को नई गती देने वाली हैं। इसके लिए भी मैं सभी देश्वास्यों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ। साथियों, एक साल पहले जब हम पंचायती राज दिवस के लिए मिले थे, तब पूरा देश कोरोना से मुकावला कर रहा था। तब मैंने आप सभी से आगर किया था कि आप कोरोना को गाउं में पहुँचने से रोकने में अपनी भूमी का निभाएं। आप सभी ने बड़ी कुसलता से न सिर्फ कोरोना को गाउं में पहुँचने से रोका, बलकि गाउं में जागरुकता पहुँचाने भी बहुत बड़ी भूमी का निभाई। इस वर्ष भी हमारे सामने जो चुनोती है, वो चुनोती पहले से ज़रा ज़्यादा है कि गाउं तक इस संक्रमन को किसी भी हालत में पहुँचने नहीं देना है, उसे रोकना ही है। पिछले साल जो आपने महनत की, देश के गाउं ने जो नेत्रुत्व दिखाया, वही काम इस बार भी आप बड़े चुस्ती के साथ, बड़ी टिस्प्रिन के साथ, और जादा से जादा लोगों का साथ ले करके, बहुत ही पक्का करेंगे, सफलता जरूर पाएंगे, क्योंकि आपने पिछली बार किया था, अब एक साल का अनुभव है, संकट के सबन में जादा तरब जानकारिया है, संकट से बचने के रास्तों के सबन में जानकारी है, और इसलिए मुझे विश्वास है, कि मेरे देश के, मेरे गाउं के सारे लोग, गाउं का नित्रुत्व करने वाले लोग, गाउं में कोरोनिया को प्रवेश करने से, रोकने में सफल होंगे, और बहुत उत्तम तरीके से वेवस्था भी करेंगे, जो भी गाइडलाइन्स समय समय पर जारी होती हैं, उनका पूरा पानन गाउं में हो, हमें ये सुनिश्चित करना होगा, इस बार तो हमारे पास वैक्सिन का एक सुरक्षा कवच है, इसलिए हमें सारी सावधानियों का पालन भी करना है, और ये भी सुनिश्चित करना है कि गाउं के हर एक वैक्ति को वैक्सिन की दोनों डोज भी लगें, भारत सरकार अभी 45 आयू के उपर के हर व्यक्ति का मुप्त टिका करन कर रही है, हिंदुस्तान के हर राज्य में कर रही है, अब एक मैई से 18 साल की उम्रसे उपर के लोगों को टिका लगाने की प्रक्रिया शुरू होने वाली है, आप सभी साथ्यों के सहयोग से ही ये टिका करन अभ्यान सफल होगा, साथ्यों, इस मुश्किल समय में कोई भी परिवार भूखा न सोये, गरीब से गरीब का भी चूला न जले, ये भी हमारी जिम्मेदारी है, कल ही भारत सरकार ने प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना के तहट मुप्त राशन देने की योजना को फिर से आगे बढ़ाया है, मई और जून के महने में देश के हर गरीब को मुप्त राशन मिलेगा, इस का अलाब असी करोड से जादा देश वाचियों को होगा, इस पर केंद्र सरकार चब्वीस हजार करोड रुपे से अधिक खर्च करेगी, साथियों, ये राशन गरीबों का है, देश का है, अन्न का हर दाना उस परिवार तक पहुँचे, तेजी से पहुँचे, समय पर पहुँचे, जिसको इसकी जरुरत है, ये सुनिसित करना भी, कि हम सब का काम है, और मुझे विश्वास है, कि राज्य सरकारें और पंचायत के हमारे साथि, बख्खु भी इसको भी निभाएंगे, साथियों, ग्राम पंचायतों के जन प्रतिनिती के रूप में, आपका रोल लोग तंत्र को मजबूत करना है, और गाउं की आकांग्शाओं की पूर्ति करने का है, हमारे गाउं भारत के विकांस और आत्म निर्भरता के अहम केंदर रहे हैं, पुझ ये महत्मा गांदी जी कहते थे, आत्म निर्भरता से मेरा अर्थ है ऐसे गाउं जो अपनी मुल्भूत जरूरतों को पूरा करने के लिए आत्म निर्भर हो, लेकिन आत्म निर्भर होने का मटलब ये नहीं है कि अपनी सीमाओं में हम बंद जाएं, पुझ बापू के विचार कितने स्पष्ट है, यानि हमें नए नए अवसरों को, नए नए संभावनाओं को तलास्ते हुए, अपने गावों को विकास के रास्ते पर आगे लेकर जाना है। साथियों, पिछले साल जिन छे राज्यों में स्वामित्व योजना की शुरुवात हुई थी, वहाँ एक साल के भीतर ही इसका प्रभाव भी देखने लगा है। स्वामित्व योजना में ड्रॉन से पूरे गावं का संपतियों का सर्वे किया जाता है। और जिनकी जो जमीर होती है, उसे उनका प्रपर्टी कार्ड संपति पत्र भी दिया जाता है। थोड़ी देर पहले ही, पाँच हजार गावं में, चार लाग से जादा संपति मालिकों को ई प्रपर्टी कार्ड दिये गए हैं। स्वामित्व योजना की बजह से, आज गावं में एक नया आत्मविस्वास लोटा है। सुरक्षा का एक भाव जागा है। गावं के घर का नक्षा, अपनी संपति का दस्तावेच जब हाथ में होता है, तो अनेक प्रकार की आशंग का एक खत्म हो जाती है। इससे गावं में जमीन जायदात पर होने वाले जगडे कम हुए हैं, कहीं कहीं तो परिवार के जगडे भी खत्म हुए हैं, गरीबों दलितों का सोषण की संभावनाय भी रुकी हैं, करप्षन का एक बड़ा रास्ता भी बंद हुआ हैं, कौड कचरी के मामले भी कब बंद हो रहे हैं, जिन लोगों को अपनी जमीन के कागज मिल गए हैं, उन्हें बैंकों से लोन भी लेने में आसानी हो रही हैं। साथियों, स्वामित्व योजना की एक और विशेश बात हैं, इस योजना में ड्रोन सरवे के बात हर गाउं का एक पूरा नक्षा, जमीन का पूरा हिसाब किताब भी बन जाता है। इस से पंचायतों को गाउं में विकास के कामों को एक लंबी सोच के साथ, एक वीजन के साथ, व्यवस्तित डंग से करने में भी ये नक्षा, ये मैं बहुत काम आने वाला है। और मैं सभी सरपंचों से आगरे करूँगा। इसको बड़ा समझदारी से आगे बढ़ाए ताकि गाउं व्यवस्तित रुप से विक्सित हो। एक प्रकार से गरीब की सुरक्षा, गाउं की अर्थववस्ता और गाउं में योजनाबद विकास, इनको स्वनी दी योजना सुनिश्चित करने वाली है। मेरा देश के सभी राज्यों से भी आगर रहेगा कि इसके लिए सर्वे ओफ इंडिया के साथ एमोईू साइन करने का काम जल्द से जल्द पूरा कर लें। कई राज्यों में इसके लिए भूमी कानूनों में बड़लाव की भी जरुवत है। राज्यों को मेरा ये भी छुजाव है कि गाउं के घरों के कागज बनने के बाद अगर कोई व्यक्ति बैंक लोन चाहता है तो उसको बैंकों में अडचन ना आए ये सुनिश्चित किया जाए। मैं बैंकों से भी अपिल करूँगा कि वो प्रोपर्टी कार का एक फॉर्मेट बनाए जो बैंकों में लोन के लिए स्विकारिय हो। आप सभी पंचायत के प्रतिनिध्यों को भी स्थानिय प्रसाशन के साथ तालमेल और गाम वालों को सही जानकारी देने के लिए काम करना होगा। साथियों हमारे देश की प्रगती और संस्कृति का नेत्रुत्वा हमेशा हमारे गामों ने ही किया है। इसलिए आज देश अपनी हर नीती और हर प्रयास के केंद्र में गामों को रखकर आगे बढ़ रहा है। हमारा प्रयास है कि आधुनिक भारत के गाउं समर्त हो आत्म निर्फर हो इसके लिए पंचायतों की भूमिका को बढ़ाया जा रहा है। पंचायतों को नए अधिकार दिये जा रहे हैं। पंचायतों को डिजिटल बनाने के लिए हर गाउं को फाइबर नेट से जोडने का काम भी तेजी से चल रहा है। आज हर गर को शुद्ध जल देने के लिए चल रही जल जीवन मिशन जैसी बड़ी योजना की जिम्मेदारी पंचायतों को स्वपी गई है। यह अपने आप में बहुत बड़ा काम हमने आपके जिम्मे आपकी भागीदारी से आगे बढ़ाया है। आज गाउं में रोजगार से लेकर गरीब को पक्का घर देने तक का जो व्यापक अभियान केंदर सरकार चला रही हैं वो गराम पंचायतों के माज़्दम से ही आगे बढ़ रहा है। गाउं के विकास के लिए प्राक्तिताय ताय करनी हो उनसे जुड़े निरने लेने हो इसमें भी पंचायतों की भूमी का बढ़ाई गई है। आप अपने भगाउं की चिंता करें गाउं की इच्छाओं अपेच्छाओं के मताबिक विकास को गती दें इसके लिए देश्ट आपसे अपेच्छा भी कर रहा है आपको संसाधन भी दे रहा है। यहां तक की गाउं के अनेक खर्चों से जुड़ी अनेक शक्तियां भी सीधी पंचायतों को दी जा रही है। छोटी छोटी जरुरतों के लिए आपको सरकारी दप्तरों में अब कम से कम जाना पड़े इसकी चिंता कर रहे हैं। अब जैसे आज ही जो कैश इनाम कैश प्राइज यहां दिये गए हैं वो सीधे पंचायतों के बैंक एकाउंट में जमा किये गए हैं। साथियों भारत सरकार ने सवा दो लाग करोड रुपे से जादा की राशी ग्राम पंचायतों के हाथ में ही दी हैं। इतनी बड़ी धनरासी पंचायतों को इससे पहले कभी नहीं दी गई थी। इस पैसे से गाउं में साथ सफाई से जुड़े कारिय उसकी प्रात्विक्ता रखनी चाहिए। साथ पिने के पानी की व्यवस्ता किरने के लिए प्रैता करना चाहिए। स्वास्त सेवाओं को बहतर बनाने के लिए भरपूर प्यास करना चाहिए। लेकिन जब गाउं के विकास के लिए इतना पैसा जाएगा इतने काम होंगे तो अपने ग्रामबासी ये भी अपेक्षा करेंगे कि हर काम में पार दर्शिता होनी चाहिए ये अपेक्षा आपसे ही है और आपसे ही की जाएगी आपकी ही जिम्मेदारी होगी इसके लिए पंचायती राज मंत्राले ने इक ग्राम स्वराज के जरिये पेमेंट्स की ऑनलाइन व्यवस्ता की है जो भी पेमेंट होगा वो पब्लिक फाइनांस मानेजमेंट सिस्टीम पी एफ एमेस इसके माद्यम से होगा इसी तरह वर्श में पार दर्शिता और जिम्मेदारी ताय करने के लिए ऑनलाइन ओडिट की व्यवस्ता भी की गई है मुझे खुशी है कि बड़ी संख्या में पंचायते इस सिस्टीम से जुड़ गई है मैं देश के सभी पंचायत प्रधानों से अनुरोद करूँगा कि अगर आपकी पंचायत इस सिस्टीम से नहीं जुड़ी है तो जल्द से जल्द आप इसमें जरूर जुड़ जाएं साथियों इस वर्ष हम आजहादी के 75 वर्ष में प्रवेश करने वाले हैं हमारे सामने चुनवतियां जरूर है लेकिन विकास का पहिया हमें तेज गती से आगे बढ़ाते रहना है आप भी अपने गाउं के विकास के लक्ष ताय करें और ताय समय सिमा में उन्हें पुरा करें जैसे की ग्राम समा में आप स्वच्चता को लेकर जल सवरक्षन को लेकर पोशन को लेकर टीका करन को लेकर सिक्षा को लेकर के एक अभ्यान सुरू कर सकते हैं आप गाउं के घरों में जल सवरक्षन से जुड़े लक्ष ताय कर सकते हैं आपके गाउं में ग्राउंड वाटर लेवल उपर कैसे आएं इस्ते लिए लक्षत ताय कर सकते हैं खेती को फर्टिलाइजर से मुक्त करना हो या फिर कम पानी में पैदा होने वाली अच्छी फसलों की तरब गाउं को आगे बढ़ाना हो पर ड्रॉप मौर कॉप एक-एक मुंद पानी से मबलख पांक कैसे प्राप्त करें इसके लिए भी आप काम कर सकते हैं गाउं के सभी बच्चे और विशेशकर बेटियां स्कूल जाएं कोई भी बीच में पढ़ाई न छोड़े आप सब को मिलकर यह जिम्मेदारी निभानी चाहिए ओनलाइन पढ़ाई को लेकर ग्राम पंचायत अपने स्तर पर किस प्रकार गरीब बच्चों की मदद कर सकती हैं इसमें आप जरूर अपना योगदान दें मिशन अंतियोदय सर्विक्षन इसमें जो गाउं की जरूरते जो कमिया सामने आती हैं हर ग्राम पंचायत को उन्हें दूर करने के लिए लक्षन निर्धारित करने चाहिए अभी की इन परिस्तितियों में पंचायतों का मंत्र होना चाहिए दवाई भी कड़ाई भी और मुझे विश्वास है कि कोरोना के जंग में सबसे पहले विजई के होने वाला है तो मेरे हिंदुस्तान के गाउं विजई होने वाले हैं मेरे हिंदुस्तान के गाउं के नितृत्व विजई होने वाला है मेरे हिंदुस्तान के गाउं के गरीब से गरीब नागरिक गाउं के सभी नागरिक मिलकर के विजय होने वाले हैं और देश और दुनिया को रास्ता भी आप गाउं वाले इस सफलता के साथ दिखाने वाले हैं ये मेरा आप पर भरोसा है, विश्वास है और पिछले साल के अनुभव के कारण है और मुझे पक्का भरोसा है कि आप उसको बखु भी निभाएंगे और बड़े प्रेम भरे वातावन में निभाते हैं ये भी अपकी विशेस्ता रहती हैं, कोई भूखा न रहे इसकी भी च किन्ता करते हैं, मैं फिर से एक बार आपकी करोना की लड़ाई में जल्द से जल्द विज़े प्रात्त हो, आपका गाउं, कोराना मुक्त गाउं रहे, इसमें आप सफल हो, इसी एक विश्वास के साथ, फिर एक बार आप सब का बहुत-बहुत धनिवाद करता हूं, आपक बहुत शुब कामनाई देता हूँ बहुत बहुत धनेवार